हाई स्टूडेंट ओनलाइन क्लास में मैं फिर आजीर हूँ और आज हम सब मिल के सीखेंगे मास्क बनाना क्योंकि तुम सब को पता होगा स्कूल बंध है और वो कोविड नाइंटीन के बज़े से क्योंकि पूरा दुनिया में फैल गया है ये तो इससे बचने के लिए मास्क पहनना बहुत ज़रूरी है और तुम अपने हाथों से मास्क बनाओ खुद पहनो घर के सब को पहनाओ भाई बहन नाना नानी चाचा चाची अपने पिता जी माता जी को चलो अब मास्क बनाना सिखते हैं तो सबसे पहले मास्क बनाने के लिए क्या क्या जरूरत है सिंथेटिक बैग चाहिए जैसे सिंथेटिक बैग ये है ऐसा बैग तुमको मिल जाएगा अपने घर में ही उसके बाद चाहिए सिंथेटिक एदेशिब जो तुम जानते ही हो और पेपर पेंसिल स्केल इरेजर एक सीजर और नीडिल या त्रेड दोनों ही चाहिए नीडिल और त्रेड तो सबसे पहले हमको क्या करना है एक पेपर लेना है उस पेपर को लेके उसमें देखो नौ इंच जहां नौ इंच लिखा है उसको मर्किंग करना है मैंने एक लाइन खीचा हूँ नौ इंच और इधर लेना है करीब साड़े पांच इंच पांच साड़े पांच देखो इसका मतलब एक बड़ा पेपर से तुमको साड़े पांच इंच बाई नौ इंच का एक स्क्वेर को काटना है तुमको देखो मैंने इसको काट दिया साड़े पांच बाई नौ इंच अब इसको फोल्ड करेंगे बीच में से देखो पेपर को मैंने फोल्ड किया फोल्ड करने के बाद चाहां फोल्ड हुआ है उसी जगा में तीन इंच तुमको मार्किंग करना है तीन इंच इधर से मार्किंग करना है ठिक उसी के बगल में इस कॉर्णनर में इधर दो इंच दो इंच दो इंच दो इंच करके मार्किंग करना है देखो ये दोनों मार्किंग किया मैंने, अब इस मार्किंग से इस मार्किंग को ऐसे कार्ब बनाएंगे और इधर भी इस मार्किंग से ऐसे कार्ब बनाएंगे यहां तक, ठीक है, देखो इधर से 3 इंच को छोड़के यहां से मैंने कार्ब बनाई यहां तक, और इधर भी 2 दौई इंच इधर तौई इंच इधर चुर के इस बीच में जब लावं किया है करलों को LOOK देख इतने कार्ट दिया इधर बी कप दिया कोड़ देखें इधर जो है, देखो, इसका सेप ऐसा लग रहा है, ठीक, ये बन गया हमारा एक परफेक्ट साइस का मास्क का डाइस, ठीक, अब ये बैक लेंगे, इस बैक के इस साइट को काटना है, देखो, मैंने इस बैक का साइट को काट दिया, काट के इसको सीधा कर दिया, अब जैसे लेयर बनाओगे, दो लेयर का अगर मास्क बनाओगे, तो ये अल्डेडी दो लेयर का ही है, तो इसको ऐसे ही रहने दो, और इसको इसके उपर ऐसे रख के एसे रख के इसको काटना है ठीक चारों तरब पुरा काटता है क्योंकि यह बैक देखो दो लेयर का इसमें है तो अगर मुझे दो लेयर का बनाना है तो ऐसे इसके उपर रख के इसको काट दो, देखो बैक से इसको बैक को ने काट रिया, तो काट के ये दो लेयर निकल गया, अगर तुमको दो लेयर से जादा चाहिए तो तीन लेयर में भी बना सकते हो, तो इसमें तीन चाहिए, अब इन दोनों को हम अपस में जोड देंग दोनों लेयर को अपस में जोड दिया, अब इसके बाद ये जो बड़ा कार्व है, इधर देगो छोटा कार्व है और इधर बड़ा कार्व है, तो ये बड़ा कार्व जिधर है इस बड़ा कार्व को यहां पेस्ट करना है तोनों को, ठीक है? इस साइड में पेस्ट करना है और इसको कुछ नहीं करना है इधर इधर पेस्ट करना है इसका मतलब इधर ही पेस्ट करना है देखो ऐसा होगा पेस्ट करने के बाद ऐसा लगेगा देखने में सिर्फ जिधर बड़ा कार्व है उस बड़े कार्व की तरब पेस्ट करना है इधर नहीं सिर्फ बड़े कार्व की तरब तो जब पेस्ट करोगे पेस्ट करने के बाद ऐसा लगेगा तुमको देखने में ऐसा लगेगा पेस्ट करने के बाद देखने में ऐसा लगेगा देख इसके बाद इसको कान में लगाने के लिए इसको हैंडेल लगाना पड़ेगा तो उससे पहले यह जब पेस्ट हो गया पेस्ट होने के बाद देखो इधर पेस्ट हो गया पेस्ट के बाद इसको उल्टा कर देंगे देखो मैंने इसको उल्टा कर दिया तो जो पेस्ट जिधर हुआ था वो अंदर चला गया और बाहर कुछ दिखाई नहीं दे रहा है देखो बाहर एकदम अच्छा दिख रहा है अब इधर देखो यहां और यहां दोनों तरफ दो कान में लगाने के लिए जैसे यह जाएगा मूँ के अंदर और दोनों तरफ कान में लगाने के लिए दो हैंडेल लगाना पड़ेगा हैंडेल लगाने के लिए उसी बैग से ऐसा चोटा चोटा पतला पतला स्ट्रीप काटना पड़ेगा और जिसका साइज होगा करीब सादे नौ-इंच देखो नौ-साडे-नौ-इंच और उसको पे्स्ट कर दो देखो यह पेस्ट किया गया है डबल है यह देखो यह डबल है, ठीक है, तो यह डबल है, दोनों को ऐसे पेस्ट कर दो, वकर और मजबूत करना है, तो फिर इसको फोल्ड करके फिर पेस्ट कर दो, यह और पतला हो जाएगा, ऐसे फोल्ड करके फिर पेस्ट कर दो, बीच में से ऐसे फोल्ड करके फिर पेस्ट कर दो, ठीक है, तो ये कान में लगाने के लिए स्टिप बन जाएगा और इस स्टिप को इसके दोनों तरफ लगाना है देखो मैंने इसको लगा दिया दिखने में कैसे दिख रहा है इसको देखो ये मास्क है और इसके दोनों तरफ कान में लगाने के लिए हो गया बन गया मास्क धेर सरा देखो और खुद भी पहनो और दूसरों को भी पहना हो घर के लोगों को भी पहना हो ठीक है देखो ये सरा इसे ही है कि इसको फोल करके अंदर हो गया और दोनों तरफ जो कार्व है चोटा कार्व था भूस कर्भ में इसको कर्स्ट किया क्यूस न है है और Τल बमासिर पे मुद्ध के इन लाए कम ले खम्था को